माया चाया वराकी कथमिव लभताम मैयनन्ते प्रतिष्ठाम अस्थाने चेश्वरत्वं दुहिन हरिहरा हंत्वन्हे स्फुलिंगाहा अद्वैते द्वैत खेला गगन नलिनवत स्वपनवत जीव मेला श्रीपूर्णानन्दवानिश्टुतिशिकर सुधा स्वर्णदीनः पुनातू रामम रामानुजम सीताम भरतं भरतानुजम सुग्रीवं वायुसुनुम्च प्रणमामि पुनह पुनह नमोस्तु रामाय सलक्ष्मनाय देव्येच तस्येजनकात्म जाये नमोस्तु रुद्रेंद्रयमानिलेभ्यो नमोस्तु चंद्रार्कमरुद गनेभ्य नारायन, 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 नारायन शीवंत बालमी की रामायन, बालकांड, कल प्रसंद को जहां विराम दिया गया था भगवान के स्री राम के प्रश्न करने पर विश्वा मित्र जी ने उस स्थान का परिश्य दिया जो कुषनाब के पुत्रों द्वारा जो नगर बसाया गया था तो वही हरियाली तुम आज देख रहे हो और फिर वो कुषनाब के आगे जो संतान हुई उसमें बताया कि पुत्रिष्टी यग्य किया कुषनाब जी ने और उस यग्य के होते समय परमुदार ब्रम कुमार महराज कुष्ण ने यानि कुषनाब जी के पिता जी ने जो कि ब्रमा जी के पुत्र थे कुष्णाप से कहा कि बेटा तुम्हें अपने समान ही परम धर्मात्मा पुत्र प्राप्त होगा कुष्णाप बड़े धर्मात्मा थे तुम गाधी नामक पुत्र प्राप्त करोगे और उसके द्वारा तुम्हें संसार में अक्षय कीर्ती उपलब्द होगी गाधी नाम बड़ा प्रसिद्ध है शास्त्रों में ये विश्वामित्र जी के पिताजी थे हे श्री राम पृत्वी पती कुषनाब से ऐसा कहकर राजर्शी कुष आकास में प्रविष्ट हो सनातन ब्रमलोग को चले गए कुछ काल के पश्चात बुद्धिमान राजा कुषनाब के यहां परमधर्मात्मा गाधी नामक फुत्र का जन्म हुआ अब विश्वामित्र जी कहते हैं कि वे परमधर्मात्मा राजा गाधी मेरे पिता थे में कुष के कुल में उत्पन होने के कारण मुझे कोशिक भी कहते हैं तो विश्वामित्र जी की मेहमा जैसा मैंने कई बार यहां कहा कि आगेश शतानन जी बालकांड में पंदरा अध्यायों में बड़े विस्तार में वर्णन करेंगे वह सिष्टर जी का और विश्वामित्र जी का कैसे क्या हुआ तो यहां बता रहे हैं कि अब तो मैं चला जाओंगा अभी तो तुम दोनों को लेके मैं मित्ला चल रहा हूँ मित्ला से फिर में हे श्री राम में यग्य सम्मंदी नियम की सिध्धी के लिए ही अपनी बहिन का सानिद्य छोड़ कर तो बहिन का सानिद्य का अर्थ क्या हुआ तो कह रहे हैं कि यह जो बहिन इनकी है विश्वामित्र जी की यानि कुष्णाब जी की बेटी उनको सत्यवती नाम की एक पुत्री भी हुई तो कहते हैं कि वो शरीर सहित स्वर्ग लोग को चली गई थी और वही प्रमुदार महा नदी कोशिकी के रूप में भी प्रकट होकर इस भूतल पर प्रवाहित होती है तो यह जो कोशिकी नदी है यहीं पर यानि हिमाचल में ही इनका विश्वामित्र जी का स्थान है और यहां यह जो आये हैं तो इन्होंने स्फष्ट का कि मैं यग्य संबंदी नियम की सिद्धी के लिए ही अपनी बहिन का सानिद्य छोड़ कर और यहां सिद्धाश्र में आया हुआ था और अब मेरा कार्य पूरा हो गया है यानि तुमने मारी चोर सुबाहू को मार के और निर्विगन हमारे यग्य को संपन कर दिया है तो अब तुम्हारे तेज से, श्री राम को कह रहे हैं, अब तुम्हारे तेज से मुझे वह सिद्धी प्राप्त हो गई है। अब रात को वहीं शोन भद्र तटवर्ती जो आश्रम है वहीं रात को रुख जाते हैं और अगले अध्याय में ये बात आई है कि महर्शियों सहित विश्वा मित्र ने रात्री के शेश भाग में शोन भद्र के तटवर शेहन किया जब रात बीती और प्रभात हुआ तब अविश्वा मित्र जी उठा रहे हैं सुप्रभाता निशाराम पूर्वा संध्या परवर्त ते उत्तिष्ठ हो उत्तिष्ठ भद्रम ते गमनाय अभी रोचय ये श्री राम रात बीत गई सबेरा हो गया तुम्हारा कल्यान हो उठो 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 और चलने की तयारी करो यहां से अब आगे जो चलने की तयारी कर रहे हैं तो भगवान स्वयम गंगा जी के बारे में प्रश्ण करेंगे तो 38 में अध्याय में इसका वर्णन बालमिकी जी ने किया है और ये साथ अध्यायों में गंगा जी के अवतरन की कथा है कथा प्राय प्राय हम सब लोगों को पता है पर यहां बालमिकी जी का जो वर्णन की शेली है वो बड़ी रोचक है और बड़ी विश्तार में है विश्वा मितर जी ने मधूर अक्षरों से युक्त वह कथा श्री राम को सुना कर यानि इसके पूरो भी कुछ कथा सुनाई है पर उसके बाद में ये दूसरा प्रसंग यानि गंगाजी के अवतरन का प्रसंग इस प्रकार सुनाया ये वीर पहले की बात है अयोध्या में सगर नाम से प्रसिद एक धर्मात्मा राजा राज्य करते थे उन्हें कोई पुत्र नहीं था अतवे पुत्र प्राप्ती के लिए सदा उत्सुक रहा करते थे इनके दो पत्निया थी एक तो विदर्व राजकुमारी केशिनी ये बड़ी पत्नी थी बड़ी धर्मात्मा और सत्यवादिनी थी और दूसरी पत्नी का नाम था सूमती ये अरिश्ट नेमी कश्चव की पुत्री थी और गरूड की बहिन थी सूमती जो थी ये गरूड की बहिन थी महराश शगर अपनी उन दोनों पत्नियों के साथ हिमाले परवत पर जाकर भ्रिगु प्रस्रवन नामक शिखर पर तपस्या करने लगे इतिहास में पुराणों में महाभारत में तपस्या का इशियों के द्वारा राजाओं के द्वारा वर्णन आया है सो वर्ष पूर्ण होने पर उनकी तपस्या द्वारा प्रसंद हुए सत्यवादियों में श्रेष्ट महर्शी भ्रिगु ने राजा सगर को वर दिया वर में क्या कहते हैं तुम्हें बहुत से पुत्रों की प्राप्ती होगी तुम इस संसार में अनुपम कीर्थी प्राप्त करोगे किसको कह रहे हैं सगर को कौन कह रहे हैं भ्रिगु जी हे तात तुम्हारी एक पत्नी तो एक ही पुत्र को जनम देगी जो अपनी वंश परंपरा का विस्तार करने वाला होगा तथा दूसरी पत्नी साथ हजार पुत्रों की जन्नी होगी अब वहाँ दोनों हैं जब ये तब चल रहा है तो केशिनी भी वहाँ है और सुमती भी है तो महत्मा भ्रिगु जब इस परकार कह रहे थे तो उस समय उन दोनों राजकुमारियों यानि रानियों ने उन्हें प्रसन्न करके स्वेंभी अत्यंता आनंदित हो दोनों हाथ जोड़ कर पूछा हे ब्रह्मन किस रानि के एक पुत्र होगा और कोन बहुत से पुत्रों की जन्नी होगी हम दोनों ये सुनना चाहती है उन्हें दोनों की ये बात सुनकर प्रमधर्मात्मा भ्रिगु ने उत्तम वाणी में कहा कि हे देवियों तुम लोग यहां अपनी इच्छा प्रगट करो तुम्हें वंस चलाने वाला एक ही पुत्र प्राप्थ हो अथ्वा महान बलवान यशश्वी युम अत्यंत उस्साही बहुत से पुत्र प्राप्थों में इन दो वरों में से किस वर को कौन सी रानी ग्रहन करना चाहती है विशामित्र जी सुनाते हैं ये रकुल नंदन श्री राम मुनी का यह वचन सुनकर केशीनी ने क्योंकि उजेष्ट पत्नी थी तो राजा सगर के समीप वंश चलाने वाले एक ही पुत्र का वर ग्रहन किया तो स्वाबा भी कहे कि सुमति को अब ये जो गरुड जी की बहिन थी महान उस्साई और यशस्वी साथ हजार पुत्रों को जन्म देने का वरुसे प्राप्त हो गया हे रकुनंदन तदनंतर रानियों सहित राजा सगर ने महर्शी की परिक्रमा करके उनके चर्णों में मस्तक जुकाया और अपने नगर को प्रस्तान किया अब कुछ काल व्यतीत होने पर बड़ी रानी केशिनी ने सगर के औरस पुत्र असमंज है कहीं गलती से असमंजस तो असमंजस शब्द हिंदी में हमको बड़ा असमंजस हो रहा है आश्चेरिय हो रहा है आदी पर यह इसका पुत्र का नाम है असमंज असमंजस नहीं है तो केशिनी ने पुत्र असमंज को जन्म दिया और छोटी रानी सुमती ने तूम्भी के आकार का एक गर्ब पिंड उत्पन किया उसको फोडने से साथ हजार बालक निकले उन्हें घी से भरे वे घड़ों में रखकर धाईयां उनका पालन पोशन करने लगें माभारत में भी जो सो कौरों पैदा हुए हैं तो इसकी वो जो प्रक्रिया है वो यही है जो यहां वर्णन है धीरे धीरे जब बहुत दिन बीट गए तब वे सभी बालक युवावस्ता को प्राप्त हुए इस तरह है दिर्ग काल के पस्चात राजा सगर के रूप और युवावस्ता से सुशोभित होने वाले साथ हजार पुत्र तयार हो गए हे नर्श्रिष्ट रगुनन्दन विशामित्र जी कह रहे हैं सगर का जेश्ट पुत्र असमंझ नगर के बालकों को पकड़ कर सर्यू के जल में फेक देता भागवत में वेन का वर्णन आया है वेन जो था वह भी इसी प्रकार जे करता था खेर बाद में तो उसको राजा बनाना पड़ा तो ये असमंझ भी उसी की प्रकरतिका था और जब वे डूबने लगते तब उनकी ओर देखकर हसा करता इस प्रकार पापा चार में प्रविर्टो होकर जब वे सत्पुर्शों को पीड़ा देने और नगर निवासियों का अहित करने लगा तब पिता ने उसे नगर से बाहर निकाल दिया असमंझ को बाहर निकाल दिया असमंझ के पुत्र का नाम था अंशुमान अब अंशुमान के आगे जो पीड़ी है वो सब हम लोग परिशीत है उससे वह बड़ा ही प्राकरमी सबसे मदुर वचन बोलने वाला तथा सब लोगों को प्रिय था अब यहां यह 38 अध्याय पूरा हो रहा है हे नर्श्रेष्ट हे श्री राम कुछ काल के अनंतर महाराज सगर के मन में यह निश्चित विचार हुआ कि मैं यग्य करूँ यह द्रिड निश्चे करके राजा लोग यग्य करते थे उन दिनों में तो वे वेद वेता नरेश अपने उपाध्यायों के साथ यग्य करने की तैयारी में लग गए अगले अध्याय में वर्णन करते हैं बालमिकी जी विश्वा मित्र जी की कही हुई कथा सुनकर श्री राम चंद्र जी बड़े प्रसन्न हुए अब ये एक अध्याय आपको सुनाया गया है उन्होंने कथा के अंत में अगनी तुल्य तेज़स्वी विश्वा मित्र मुनी से कहा क्या कहते हैं श्री राम हे ब्रह्मन मैं इस कथा को विस्तार के साथ सुनना चाहता हूँ तुमारी क्यों है रूची मेरे पूर्वज महाराज सगर ने किस प्रकार यग्य किया था अब देखिए यहां विश्वा मित्र जी वर्णन करने जा रहे हैं पर फिर भी श्री राम के हिर्दे में जो इस प्रसंग को सुनने की जो कोतुहल है तो वालमी की वर्णन कर रहे है कि उनकी यानि श्री राम की वह बात सुनकर विश्वा मित्र जी को बड़ा आश्चर्य हुआ वे यह सोच कर कि मैं जो कुछ कहना चाहता हूँ उसी के लिए यह प्रश्न कर रहे हैं तो वे जोर-जोर से हस बड़े और हस्ते हुए से ही उन्होंने श्री राम से कहा हे राम तुम महात्मा सगर के यग्य का विस्तार पूर्वक वर्णन सुनो अब जब तुमारी इच्छाई है तो वक्ता जो होता है और यह जो विशेश रूप से अपने पुराण में इतिहास में यह जो वक्ता है विश्वा मित्र आगे उतरकांड में अगस्त रिशी यह अद्भूत वक्ता है यानि पूरी की पूरी उनकी मेधा देखिए महाराशी आज ही अपने अध्यात्म रामाइन में कह रहे थे कि हमको यह सब फिर वाद में याद नहीं रहता है और बात सच्ची है क्योंकि यह सब पात्र वगएरे यह सब भूल जाते है पर इन रिश्यो की मेधा बड़ी अद्भूत होती थे तो जब भगवान ने कहा कि मैं विस्तार से सुनना चाहता हूँ तो यह कह रहे हैं कि सुनो मैं यग्य का विस्तार पूर्वक वर्णन कर रहा हूँ हे पुर्षोतम शंकर जी के स्वसुर हिमवान नाम से विख्यात परवत विंध्या चल तक पहुँचकर तथा विंध्य परवत हिमवान तक पहुँचकर दोनों एक दूसरे को देखते हैं यानि एक तो एकदम उत्राखंड में है और विंध्य इदर बीच में है इन दोनों के बीच में दूसरा कोई ऐसा उंचा परवत नहीं है जो दोनों के पारस्परिक दर्शन में बाधा उपस्तित कर सके इनहीं दोनों परवतों के बीच आर्या वर्त की पुन्य भूवी में उस यग्य का अनुष्ठान हुआ था वही देश यग्य करने के लिए उत्तम माना गया है राजा सगर की आग्या से यग्य अश्व की रक्षा का भार सुद्र्ड धनुर्धर महारती अन्शुमान ने स्विकार किया था अन्शुमान जो हैं ये पवत्र हैं सगर के असमंज को तो निकाल दिया था तो अन्शुमान के जिम्में ही ये किया गया था कि अश्व की शुरक्षा बहुती जरूरी है परंतु पर्व के दिन यग्य में लगे हुए राजा सगर के यग्य सम्मंदी घोड़े को इंद्र ने राक्षश का रूप धारन करके चुरा लिया तो अब होता क्या है महामना सगर के उस अश्व का अपहरन होते समय समस्त रित्विजों ने यजमान सगर से कहा आज पर्व के दिन कोई इस यग्य सम्मंदी अश्व को चुरा कर बड़े वेग से लिये जा रहा है रित्विजों ने देखा कि वो इंद्र जो है राक्षश के रूप में इंद्र है ये तो नहीं पता लगा उन लोगों को पर कोई बड़े वेग से उसको ले जा रहा है तो सगर को कहते हैं आप चोर को मारिये और घोड़ा वापस लाइए नहीं तो यग्य में विग्ण पड़ जाएगा और वह हम सब लोगों के लिए अमंगल का कारण होगा ये राजन आप ऐसा प्रयत्न कीजिए जिससे ये यग्य बिना किसी विग्ण बादा के परिपूर्ण होगे उस यग्य सभा में बेटी हुए राजा सगर ने उपाध्यायों की बात सुनकर अपने साथ हजार पुत्रों से कहा हे पुरुष प्रवर पुत्रों ये महान यग्य वेद मंत्रों से पवित्र अंतह करण वाले महाभाग महात्माओं द्वारा संपाधित हो रहा है अता यहां राक्षो सरुप की पहुँच हो ऐसा मुझे नहीं दिखाई देता देखे बहुत महित्पुन बात कहे रहे हैं राजा सगर कहे रहे हैं कि वेद मंत्र जहां पवित्र अंतह करण वाले महाभाग महात्माओं जिस यग्य को कर रहे हैं वहां कोई राक्षस पहुँच जाए यह संभवी नहीं क्योंकि वो जो अगनी है उस अगनी में इतना शक्ती रहते ही कि वो राक्षस वहां प्रवेश ही नहीं कर सकता तो सगर कहना क्या चा रहे हैं अता यह अश्व चुराने वाला कोई देव कोटी का पुरुष होगा अता हे पुत्रों तुम लोग जाओ घोडे की खोज करो समुद्र से घिरी हुई सारी प्रत्वी को छान डालो अब साथ हजार हैं एक-एक योजन विस्तरित भूमी को बांट कर उसका चपा-चपा देख डालो जब तक घोडे का पता न लग जाए तब तक मेरी आग्या से इस पृत्वी को खोदते रहो इस खोदने का एक ही लक्ष है उस अश्व के चोर को ढूड निकालना अच्छा मैं सगर कहरें अपने लिए मैं यग्य की दीक्षा ले चुका हूँ अता स्वेम उसे ढूंडने के लिए नहीं जा सकता इसलिए जब तक उस अश्व का दर्शन न होवे तब तक मैं उपाध्यायों और पौत्र अंश्वान के साथ यहीं रहूंगा अब विश्वामित्र जी वणन करते हैं कि हे श्री राम पिता के आदेश रूपी पंधन से बंद कर वे सभी महाबली राजकुमार मन ही मन हर्श का अनुभव करते हुए भूतल पर विचरने लगे पिता कोई शाग्या दे तो हर्श होता है पुत्रों को कि चलो हम इस कारे को कर लेंगे सारी पृत्वी का चकर लगाने के बाद भी उस अश्व को न देखकर उन महाबली पुरुस्षिह राजपुत्रों ने प्रत्येक के हिस्से में एक-एक योजन भूमी का बंटवारा करके अपनी भुजाओं द्वारा उसे खोदना आरंब किया उनकी उन भुजाओं का स्पर्ष वजर के स्पर्ष की भाती दुस्ष्य था ये रुगनन्दन उस समय वजर तुल्य शूलों और अत्यनत दारुन हलों द्वारा सब और से विदिर्ण की जाती हुई वसुधा आर्थनाद करने लगी वसुधा को बड़ा कश्ट हुआ इधर जब खोद रहे हैं तो उससे नाग मारे जा रहे हैं असूर राक्षस जो भी थे तता दूसरे दूसरे प्राणियों का भैंकर आर्थनाद गुंजने लगा हे श्री राम उन्होंने साथ हजार योजन की भूमी खोद डाली मानों वे सरोतम रसातल का अनुसंदान कर रहे हैं इस परकार परवतों से युक्त जंबु द्वीब की भूमी खोते हुए वे राजकुमार सब और चक्कर लगाने लगे और इसी समय गंधर्वों अशुरों और नागों से संपूर्ण देवता मन ही मन घवरा उठे और ब्रह्मा जी के पास गए वे भैसे अत्यनत सम्तरस्त हो गए थे उन्होंने महात्मा ब्रह्मा जी को प्रसंद करके इस परकार कहा कि हे भगवन सगर के पुत्र इस सारी प्रत्वी को खोदे डालते हैं और बहुत से महात्माओं तथा जलचारी जीवों का वद कर रहे हैं यह हमारे यग्य में विग्ण डालने वाला है इधर तो राजा सगर का यग्य हो रहा है जिसके लिए अश्व ढूंडा जा रहा है और यह पूरा प्रेत्न किया जा रहा है और देवताओं का जो यग्य है उसमें यह विग्ण रूप है अच्छा नहीं यह जो अगला अंतिम जो स्लोक है यह कौन कह रहे हैं सगर के पुतर कह रहे हैं कि यह हमारी यग्य में विग्ण डालने वाला है यह हमारा अश्व चुरा कर ले जाता है ऐसा कहकर वे सगर के पुत्र समस्त प्राणियों की हिंसा कर रहे हैं यानि देवता लोग वर्णन कर रहे हैं कि ये जो सगर के पुत्र हैं वो भाई वो क्यों मार रहे हैं लोगों को तो ये यग में विगन डालने वाला ये हमारा आश्वे चुरा कर ले जाता है ऐसा यानि किसी को भी सोचके और उसको मार रहे है तो इतना वर्णन यहां 49 में अध्याई में करके अगले अध्याई में कहते हैं कि देवताओं की बात सुनकर भगवान ब्रमा जी ने कितने ही प्राणियों का अंत करने वाले सगर पुत्रों के बल से मोहित एवं भैभीत हु यह सारी प्रिथ्वी ब्रमा जी क्या कह रहे हैं ध्यान से सुनिएगा यह देवगण यह सारी प्रिथ्वी जिन भगवान वासुदेव की वस्तू है तथा जिन भगवान लक्ष्मी पती की यह रानी है वेही सर्व शक्तिमान भगवान श्री हरी कपिल मुनी का रूप धार ब्रह्मा जी जो ये बात बता रहे हैं, देवताओं को ये बात पता नहीं है, तो इसलिए वो जो कपिल मुनी है, यानि भगवान श्री हरी ही कपिल मुनी के रूप में हैं, और वे ही इस पृतिव को धारन करते हैं, तो उनकी कोपागनी से ये सारे राजकुमार जलकर भस्म ह हो जाएंगे, ब्रह्मा जी को ये पता है, ये साथ हजार में से कोई नहीं बचेगा, पृतिव्यास्चाप निर्भेदो द्रिष्ट एव सनातन है, सागरस्य चपुत्रा नाम, विनाशो, दीर्ग दर्शी नाम, पृतिवी का ये भेदन सनातन है, यानि प्रते कल्प में औ सुष्यम भावी है, शुत्यों और स्मृत्यों में आये हुए सागर आदी शब्दों से ये बात सुष्पष्ट ग्यात होती है, तो इसी प्रकार दूरदर्शी पृत्रों ने सगर के पुत्रों का भावी विनाश भी देखा ही है, यानि है देवताओं, आप लोग जो ये आयव हो, उसकी कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, ये तो इतिहास है, जो की दोहराया जाता है बार बार, अता इस विशे में शोक करना अनुचित है, ब्रमा जी का ये कथन सुनकर, शत्रों का दबन करने वाले तेतीस देवता, बड़े हर्ष में भर कर, यहां तेतीस ही करोड नहीं है, जैसे आये थे, उसी तरह पुनल लोट गए, अचा उनका क्या हुआ, सगर पुत्रों का, सगर पुत्रों के हाद से जब प्रत्वी खोदी जा रही थी, उस समय उससे वज्रपात के समान बड़ा भेंकर शब्द होता था, इस तरह सारी प्रत्वी खोद कर, तथा उसकी परिक्रमा करके, वे सभी सगर पुत्र पिता के पास खाली हाथ लोट आये, अब पिता को क्या कहते हैं, हे पिता जी, हमने सारी प्रत्वी खान डाली, देवता, दानव, राक्ष, पिशाच, और ना, अगादी, बड़े-बलवान प्राणियों को मार डाला, क्य कि यही शायद हमने हमारे अश्व को चुराया है, यह हमारा अश्व चुरा कर ले जाता है, तो ऐसे कईयों को मार डाला, फिर भी हमें ना तो कहीं घोडा दिखाई दिया, और ना घोडे को चुराने वाला ही दिखाई दिया, अब हमारे लिए आप बताएए कि हम क्या करें इस विशय में आप ही कुछ हो पाई सोची विश्वमित्र जी कहते हैं कि ये रगुननदन पुत्रों का यह वचन सुनकर राजाओं में श्रेष्ट सगर ने उनसे कुपित होकर कहा जाओ फिर से सारी प्रत्वी खोदो और इसे विदिर्ण करके घोड़े के चोर का पता लगाओ चोर तक पहुचकर काम पूरा होने पर ही लोटना ये दो कोई बात ही नहीं हुई ना परमभु जे महाराश्री ने मतलब अभी तो ये हमारे गंगा अवत्रन का भूमिका है पर महाराश्री ने कहा है कि असल में गंगा अवत्रन की कथा मनुष्य के पवरुष्य की कथा है यदि मनुष्य अपने कर्तव्य कर्म में मनो योग पूर्वक लगा रहे तो एक न एक दिन उसको सफलता मिलती ही है देखिए वहाँ एक पीडी में नहीं सफलता मिली तो आगे वरन नावेगा कि कैसे और यहाँ यह सगर के साथ हजार पुत्र लोटे आए तो पिता कहता है कि फिर जाओ सफलता साधनों में नहीं है मनुष्य के उसाह में निवास करती है बड़ा प्रसिद्ध यह संस्कृत का स्लोक है क्रिया सिद्धी सत्वे भवती महताम नोप करने इसलिए मनुष्य को कभी भी उदास निराश होकर अपने प्रयत्न को सिथिल नहीं करना चाहिए करते चलो करते चलो चरई वेती चरई वेती तो यहां पर हम देखते हैं कि सगर ने यहीं कहा कि बलकि क्रोधित होके कहा कि सारी प्रत्वी खोदो और उसे विदिर्ण करके घोड़े के चोर का पता लगाओ चोर तक पहुँचकर काम पूरा होने पर ही लोटना अब सगर को क्या पता था कि वो लोट ही नहीं पाएंगे अपने महत्मा पिता सगर की यह आज्या शिरोधार्य करके वे साथ हजार राजकुमार रसातल के और बढ़े और क्रोध में भर कर प्रत्वी खोदने लगे ज्यान दीजिएगा विश्वा मितर जी को कहा गया है कि हमको विस्तार में ये कथा सुननी है तो श्री राम के प्रार्तना पर विस्तार से बता रहे हैं उस खुदाई के समय ही उन्हें एक परवताकार दिग्ज दिखाई दिया अब ये इसका जो क्रम है आप हमेशा देखेंगे शास्त्रों में पूर्व दिशा से फिर दक्षिन फिर पस्चिम और फिर उत्तर तो पूर्व की खुदाई हो रही है और उसी दिशा में एक परवता कार दिग्ज इनको दिखता है नाम उनका पता लगा ये विरुपाक्ष इसका नाम है और वो दिग्ज क्या कर रहा है उस भूतल को धार्ण किये हुए है अच्छा अब ये रगुनन्दन महान गजराज विरुपाक्ष ने परवत और वनो सहित संपून प्रत्वी को अपने मस्तक पर धार्ण कर रखाता है ये तो हुआ पूरो की दिशा का वर्णन वह महान दिग्ज जिस समय ठककर विश्राम के लिए अपने मस्तक को इधर उधर हटाता था लोग पूछते हैं कि भूकम्प क्यों आता है तो बस वो उस समय भूकम्प होने लगता है ये श्री राम पूरो दिशा की रक्षा करने वाले विशाल गजराज विरुपाक्ष की परिक्रमा करके उसका सम्मान करते हुए वे सगर पुत्र रसातल का भेदन करके आगे बढ़ गए यानि दक्षन दिशा की ओर आए पूरो दिशा का भेदन करने के पस्चात वे पुनह दक्षन दिखाई दिया यानि चार दिगज इसको थामे हुए है पूरी प्रत्वी को उसका नाम था महापद्म अब उसको भी प्रणाम करके और परिकर्मा करके आगे बढ़ते हैं पस्चिम दिशा में वहां की भूमी का भेदन करने लगे तो प्रवताकार दिगज सोमनस का दर्शन ह होता है और फिर उत्तर दिशा में जब जाते हैं तो वहां पर हिम के समान स्वेत भद्र नामक दिगज का दर्शन हुआ जो अपने कल्यानवे शरीर से इस प्रत्वी को धारन किये हुए था यानि चारों के चारों दिगज दिगजों का दर्शन करके अब यहां होता क्या है उसका कुशल समाचार पूच कर राजा सगर के वे सभी साथ हजार पुत्र यानि प्रत्य दिगज से कुशल समाचार पूच कर उसकी परिकर्मा करने के पस्चात भूमी खोदने के काम में जुट गए अब खोदने का कार्य शुरू है अब चारों दिशाओं में खुद गया है पूरवत्तर यानि पूरव और उत्तर के बीच की दिशा में जाकर उन सगर कुमारों ने एक साथ होकर रोश पूरवक प्रति को खोदना आरंब किया यहीं पर एक घटना घटित होती है इस बार उ सभी महामना महाबलीयम भयानक वेक्षाली राज कुमारों ने वहां सनातन वासुदेव सरूप भगवान कपिल को देखा जो बताया था ब्रह्मा जीने देवताओं को कि यह भगवान हरी ही कपिल रूप में हैं तो अब यह साथ हजार जो सगर के पुत्र हैं वो देखते है भगवान कपिल को और राजा सगर के यग्यकाब घोड़ा भी भगवान कपिल के पास ही चर रहा था देखिए इंदर ने क्या किया है घोड़ा चुरा कर और वहां कपिल के यहां छोड़ दिया है वो चर रहा है अपना यह रगुनंदन उसे देखकर उनस सब को बहुत अपने यग्य में विग्न डालने वाला जानकर सहबा भी कह चारों दिगजुंका तो दर्शन हो गया और अब यह भुड़ा भी मिल गया और जो कपिल मुनिया ने चोर भी मिल गया तो इनको नहीं पता है कि चोर कौन है तो भगवान कपिल को अपने यग्य में विग्न डा वालने वाला जानकर उनकी आँखें क्रोध से लाल हो गई सगर पुत्रों की यानि साथ हजार हैं उन्होंने अपने हातों में खंती हल और नाना परकार के विरिक्षेम पत्थरों के ठुकड़े ले रखे थे वे अत्यंत क्रोध में भरकर और कफिल मुनी की और दोड़े और अरे खड़ा रहे खड़ा रहे यानि भाग मत जाना तु ही हमारी यग्य के घोड़े को यहां चुरा लाया है यह दुरबुद्धे अब हम आ गए तो पिता ने आ गया करी थी जब तक घोड़े को नहीं देखो तब तक लोटना नहीं अब गोड़े को देख तो लिया पर लोट नहीं पाएंगे भेचारे क्यों क्योंकि कपिल को कह रहे हैं तु ही हमारी यग्य के घोड़े को यहां चुरा लाया है यह दुरबुद्धे अब हम आ गए तु समझ ले हम महराज सगर के पुत्र हैं बड़ा परिश्रम किया है यानि उसी को बाद में गंगा जी ने उसको पुरा भर दिया तो वही सागर है आज जो समुद्र है तो कितना बड़ा खोदा होगा यह रगुनंदन उनकी बास सुनकर भगवान कपिल को बड़ा रोश हुआ और उस रोश के आवेश में ही उनके मुँसे एक हुंकार निकल पड़ा है श्री राम उस हुंकार के सा पाति उन अनंत प्रभावसाली महात्मा कपिल ने उन सभी सगर पुत्रों को जलाकर राख का ढेर कर दिया है यहां यह चालीश माध्या विश्राम को प्राप्त होता है कल हम सगर के आज्या से अंशुमान का रसातल में जाकर घोडे को ले आना और अपने चाचाओं के जितना भी समय अपने पास है है यह सुनने वाला पूरा का पूरा मतलब बहुत ही गजब का प्रसंग है तो सुनने लाइक है तो इसको क्रम-क्रम से अगर कल गंगा का उत्रन नहीं हो पाया तो अपना लोकडाउन के बाद कर लेंगे नारायन, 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 आज क्या सखरो